हेलो दोस्तों, welcome to my channel. कुछ लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं लेकिन फिर भी पतले रहते हैं, और कुछ लोग बहुत कम खाते हैं लेकिन फिर भी मोटे हो जाते हैं। क्या है कारण, पता करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और इसका कारण है metabolism. क्या आपने कभी metabolism के बारे में सुना है? नहीं सुना तो चलिए पता लगाते हैं आखिर क्या होता है ये metabolism. दोस्तों, हर एक पर्सन का metabolism अलग-अलग होता है। किसी का स्लो होता है और किसी का fastmetabolism होता है। दोस्तों, अगर किसी पर्सन का metabolism फास्ट है तो वो जितना भी खाएगा उसे वो नहीं लगेगा और उसका शरीर पतला ही रहेगा। दोस्तों, अगर किसी का metabolism फास्ट है तो उसकी बॉडी पतली रहती है, और अगर किसी का metabolism स्लो है तो उसका शरीर जल्दी ही मोटा वो हो जाता है। तो दोस्तों, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, किसी का metabolism फास्ट होता है और किसी का metabolism स्लो होता है। अगर आपका metabolism फास्ट है तो आप जल्दी पतले हो जाओगे, अगर आपका metabolism स्लो है तो आप जल्दी मोटे हो जाओगे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर metabolism क्या होता है, क्या है ये metabolism. फूड को एनर्जी में कन्वर्ट करने की प्रक्रिया को हम कहते हैं metabolism. दोस्तों, हमारी बॉडी में बहुत सारे केमिकल रिएक्शन होते रहते हैं, जैसे लाइक सेल बनते हैं, सेल टूट जाते हैं, और इसके अलावा डाइजेस्टिव सिस्टम भी हमारा एनर्जी से चलता है, रेस्पिरेटरी एनर्जी से चलता है, हार्ट एनर्जी से चला है। अगर हम सोच भी पा रहे हैं तो वो भी, उसमें भी एनर्जी वो यूज हो रही है। जितने भी एनर्जी के कार्य हमारे बॉडी में हो रहे हैं दोस्तों, ये metabolism है। दोस्तों, बेसिक metabolism में तीन काम है। सबसे पहले है एनर्जी बनाना। दोस्तों, जब भी हम कोई फूड खाते हैं तो डाइजेस्टिव सिस्टम में उसका ब्रेकडाउन होता है, तो उससे हमें एनर्जी मिलती है। तो दोस्तों, ये metabolism है। और सेकंड जो इसका काम है स्टोरेज करना। दोस्तों, फूड को जब उसके ब्रेकडाउन करके उसके छोटे छोटे पार्ट मॉलिक्यूल्स बना ले जाते हैं तो उसे उसे स्टोर कर लिया जाता है। लाइक जैसे ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर किया जाता है, फैट को फैटी एसिड के रूप में, प्रोटीन को मसल में स्टोर कर लिया जाता है। तो दोस्तों, ये सभी metabolism के कार्य होते हैं। और इसके साथ साथ निकासी, इसके साथ साथ निकासी में काम करता है। दोस्तों, यूरिन पास करने में भी हमारी मदद करता है। बॉडी के कोई भी कार्य में जहाँ पर एनर्जी का यूज हो रहा है दोस्तों, वो metabolism है। अब जब हम कोई फूड खाते हैं उससे हमारी बोन बनती है, मसल बनते हैं, नेल बनते हैं, स्किन बनती है, ऑर्गन डेवलप होते हैं। तो दोस्तों, ये सब कुछ जो भी निर्माण होता है, बिल्डअप होता है, वो metabolism प्रक्रिया ही कहलाता है। अब हम बेसिक जो टॉपिक है हमारा उस पर आते हैं। इंसान बहुत खाता है लेकिन फिर भी पतला रह जाता है, उसका कारण metabolism है। अब हम देखते हैं अगर किसी का metabolism स्लो है तो उसे कैसे फास्ट करें, अगर किसी का बहुत फास्ट है तो उसे कैसे स्लो करना है। अगर दोस्तों किसी का metabolism स्लो है तो उसकी बॉडी ज़्यादा फैट स्टोर करेगी। इससे बचने के लिए हमें अपना metabolism फास्ट करना पड़ेगा, ताकि जो इसकी वजह से ही हम अपना वेट वो कम कर पाएंगे। और metabolism को फास्ट करने के लिए आपको डेली एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, और एक्सरसाइज में आपको हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज को यूज़ करना पड़ेगा, वर्तों में लाना पड़ेगा, जिससे क्या होगा आपके मसल जब तक एक्सरसाइज कर रहे हैं तब तक तो एनर्जी यूज़ करेंगे, लेकिन जब जब आप एक्सरसाइज बंद कर दोगे उसके बाद भी 24 से 48 घंटे तक अपना रिकवरी लेवल वो जारी रखेंगे, जिससे क्या होगा आपकी फैट बर्न होगी, आपके जो कैलोरी वो खर्च होगी, जिससे क्या होगा आपका वेट वो कम होना शुरू हो जाएगा। तो ये एक डेली रूटीन में आपको एक्सरसाइज अपनी शामिल करनी है। और सेकंड दोस्तों आपने क्या करना है, आपका जो मील आप लेते हैं वो दिन में तीन टाइम, उसे बढ़ाकर छः टाइम करना पड़ेगा। दोस्तों इसमें आपको बैलेंस डाइट का ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसे नहीं होगा कि आप टोटली कार्बोहाइड्रेट और टोटल फैट ले लो, नहीं दोस्तों, इसके साथ आपको प्रोटीन का भी ध्यान रखना पड़ेगा। जब भी आप अपना वेट कम करने के चक्कर में दोस्तों अपना मांस यानी कि अपने मसल को कम मत कर लेना, तो आपको दोस्तों प्रोटीन का इंटेक भी बढ़ाना पड़ेगा। उसके साथ साथ बैलेंस डाइट के साथ आपको छः मील के हिसाब से पूरा दिन को बैलेंस करना पड़ेगा। और आपको अपनी डाइट में कम्प्लेक्स डाइट को शामिल करना पड़ेगा। दोस्तों कम्प्लेक्स डाइट वो होती है जो जल्दी से डाइजेस्ट नहीं होती। अगर कोई भी फूड ऐसा लोगे जो जल्दी से डाइजेस्ट नहीं होगा तो दोस्तों उसको डाइजेस्ट करने में जो एनर्जी लगेगी वो बॉडी को अपनी एनर्जी यूज़ करनी पड़ेगी। अगर वो एनर्जी अपनी बॉडी यूज़ करेगी तो दोस्तों उससे भी आपका क्या होगा, वेट वो कम होना वो स्टार्ट जब उसका प्रोसेस वो चलता रहेगा। तो दोस्तों आपको कम्प्लेक्स डाइट अपनी डेली रूटीन में शामिल करनी पड़ेगी। और इसके साथ साथ दोस्तों आपको एक्टिव पार्टिसिपेशन करना पड़ेगा। लाइक जैसे आपने कोई मॉल पे गए हो तो उस वहाँ पर आपने लिफ्ट का यूज़ नहीं करना, आपको कोशिश करनी है स्टेयर का यूज़ करना है। घर पे बैठे कोई काम है तो दोस्तों फटाफट से जाके फटाफट से काम करने की आपके बॉडी को एक्टिव रखना है। इससे क्या होता है, इससे भी metabolism बूस्ट होता है। अगर metabolism बूस्ट होएगा तो दोस्तों इसके कारण आपका जो वेट है वो कम होना वो जल्दी से शुरू हो जाएगा। और metabolism को फास्ट करने के लिए आप, आप ग्रीन टी का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा, आपको उसमें शुगर ऐड नहीं करनी है। अगर आप उसमें शुगर ऐड करेंगे तो दोस्तों वो एक खुद फैट है। और दोस्तों इसके साथ साथ आपको green vegetable, fruit and salad को अपनी डाइट में शामिल करना पड़ेगा। दोस्तों ये ऐसी आइटम्स होते हैं जो खुद इतनी कैलोरीज नहीं देते, लेकिन जब हम इसको खाते हैं तो दोस्तों हमारी बॉडी को इसे डाइजेस्ट करने में इतनी ज़्यादा एनर्जी लगती है, जिससे क्या होता है कि हमारा जो वेट है वो कम होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आपने ध्यान रखना है, आपने फ्रूट लेना है, सैलेड लेना है और वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स को लेना है। इसके साथ साथ आप दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा पानी भी पिए। इससे क्या होता है, पानी में दोस्तों कोई भी कैलोरीज नहीं होती है। जब उस, जब हम उसको पीते हैं तो दोस्तों हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को, हमारे हार्ट को, हमारी किडनीज को काम करना पड़ता है। अगर हमारे इंटरनल ऑर्गन काम करेंगे तो दोस्तों वो एनर्जी यूज़ करेंगे, तो एनर्जी हमारी बॉडी से लेंगे। तो अगर बॉडी से एनर्जी हमारे इंटरनल ऑर्गन ले रहे हैं तो दोस्तों कहीं ना कहीं वो वेट वो कम वो करने में हमारी सहायता कर रहे हैं। तो ये था दोस्तों, अगर आपने वेट कम करना है, अपना metabolism को बूस्ट करना है। अब हम देखते हैं अगर आपने metabolism को स्लो करना है और अपना वेट बढ़ाना है। दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बहुत पतले से दिखाई देते हैं, उनको हमेशा यही लगता रहता है मैंने किसी तरह अपने वेट को बढ़ाना है, तो उसके लिए इसका उल्टा करना पड़ेगा, उसको metabolism को स्लो करना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं ऐसा करना हमारे बॉडी के लिए सेफ है या नहीं। अब दोस्तों सेकंड क्वेश्चन ये आता है, क्या हम metabolism को स्लो कर सकते हैं, क्या ऐसा करना सेफ है? दोस्तों बिल्कुल नहीं, ऐसा करना बिल्कुल सेफ नहीं है। दोस्तों आप metabolism को स्लो नहीं कर सकते। जैसे कि मैंने बताया metabolism है क्या। metabolism दोस्तों हमारा इंटरनल जो प्रोसेस है उसे metabolism कहते हैं।
हम सोचते हैं हमारा हार्ट बीट हो रही है, सर्कुलेशन, ब्लड सर्कुलेशन कर रहा है, रेस्पिरेटरी सिस्टम चल रहा है, किडनी अपना वर्क कर रही है, तो दोस्तों क्या हम उसे स्लो कर सकते हैं? क्या ऐसा करना हमारे लिए सही होगा? दोस्तों नहीं, बिल्कुल नहीं। metabolism को स्लो करने के चक्कर में दोस्तों हमारी सोचने की शक्ति कमज़ोर हो जाएगी, हमें तुरने फिरने में दिक्कत होनी शुरू हो जाएगी, हमारा हार्ट बीट कम हो जाएगा। और दोस्तों जो एनाबॉलिक metabolism में एक पार्ट होता है एनाबॉलिक दोस्तों निर्माण करता है बॉडी में, सेल, टिश्यू, ऑर्गन का निर्माण करता है। दोस्तों अगर हम metabolism को स्लो कर देंगे तो उस पर भी असर पड़ेगा। तो जो हमारे बॉडी में निर्माण होता है, बिल्ड बिल्डअप होता है हमारी बॉडी में, टिश्यू, सेल, ऑर्गन्स होते हैं दोस्तों, उस पर भी असर पड़ेगा। तो ऐसा करना बिल्कुल भी सेफ वो नहीं है। और कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं, हम ऐसा करते हैं, अगर हम बैठे बैठे बहुत सारा खाना खाना शुरू कर दें तो उससे क्या होता है, हमारा वेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। बर्गर, पिज़्ज़ा, तली चीज़ें खाना शुरू कर देते हैं। ऐसा सोचते हैं हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे क्योंकि एक्सरसाइज करने से हम पतले हो जाएंगे, तो वो उल्टा करते हैं, जिसके कारण वो बैठे रहते हैं और वेट बढ़ाने के चक्कर में ज़्यादा से ज़्यादा खाते हैं। दोस्तों ऐसा मत, ऐसे करने से आप अपना वेट नहीं बढ़ा पाओगे, उल्टा बीमार हो जाओगे। दोस्तों अगर आप हद से ज़्यादा खाना शुरू कर देंगे वेट बढ़ाने के चक्कर में तो दोस्तों इसका उल्टा असर होएगा आपके हार्ट पे, आपकी किडनीज पर, आपके बॉडी में मसल नहीं रहेंगे, सिर्फ आपकी बॉडी में फैट ही फैट हो जाएगा। इसके कारण आपको हार्ट अटैक की नौबत आ सकती है। इसके साथ साथ आपका हार्मोन्स इम्बैलेंस हो जाएंगे। तो दोस्तों इससे होता क्या है दोस्तों, मेल में फीमेल के हार्मोन्स और फीमेल में मैन के हार्मोन्स वो डेवलप होने शुरू हो जाएंगे। तो ऐसी दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ेगा। किडनी में प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी। अगर बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर दोगे तो आपका लीवर पे दिक्कत आएगी, आपका लीवर फैटी लीवर हो बन जाएगा। तो दोस्तों ऐसा कुछ वे अपना के, कोई ऐसा रास्ता अपना के अगर आपने वेट बढ़ाना है तो दोस्तों ये सही नहीं होगा। अब क्वेश्चन ये आता है तो सही वे क्या है, कौन सा सही तरीका जिससे हम वेट वो बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना बीएमआर चेक करना पड़ेगा। बीएम की फुल वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके उसे देख लें और अच्छी तरह से समझें आखिर बीएमआर क्या होता है। और दोस्तों किसी भी पर्सन का बीएमआर जो एवरेज माना जाता है वो होता है 1500 लेकर 1700 कैलोरीज। तो दोस्तों मान लीजिए अगर किसी पर्सन ने अपना वेट बढ़ाना है तो दोस्तों उसे 500 कैलोरी ऐड करनी पड़ेगी डेली रूटीन में। तो इसके साथ साथ अगर वो डेली 500 कैलोरी अपनी रूटीन में शामिल करता जाएगा तो धीरे धीरे उसका जो वेट है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। इससे क्या होगा, वो एक्टिव भी रहेगा, उसको उसको किसी भी तरह की बीमारी वो नहीं लगेगी। तो दोस्तों धीरे धीरे उसका वेट वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। इससे पहले आपको ये समझना हो पड़ेगा कि बीएमआर क्या होता है। तो दोस्तों अगर उसकी आप स्टडी करो तो आप अपना वेट आसानी से बढ़ा भी सकते हो और आसानी से घटा भी सकते हो। इसके साथ आपको अपनी डाइट में और गुड कार्ब्स, प्रोटीन और फैट को इनटेक करें। तो दोस्तों ये सारे टिप्स हैं जिससे हम अपना वेट कम कर सकते हैं और अपना वेट बढ़ा सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी, कुछ नया सीखने को मिला। अगर आपको पता चला कि अपना वेट कैसे बढ़ाना है और कैसे कम करना है, fastmetabolism क्या होता है, slowmetabilism क्या होता है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो दोस्तों प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी हिट कर दें, जो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं। तो चलिए मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।